दोस्तों आप लोग YouTube पे काम करते हो पैसा कमाने के लिए और हर एक क्रिएटर यही चाहता है कि हम लोग YouTube से ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कर पाएँ। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी 10 गुना अर्निंग बढ़ने वाली है
पैसा ही पैसा होगा। मैं नहीं मानता।
तो आप लोग यकीन नहीं करोगे। आपको YouTube पर पैसा किसका मिलता है? आपकी वीडियो पर जो ऐड आती है उसी का आपको पैसा मिलता है। जितनी ज़्यादा आपकी वीडियो पर ऐड आएंगी उतनी ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी। लेकिन अभी आपकी वीडियो पर कितनी ऐड आती हैं? एक आती होगी, दो आती होगी। लेकिन अगर आपकी वीडियो पर 10 से 12 ऐड आने लगे हैं तो भाई वहाँ पर आपकी अर्निंग ज़्यादा होगी, क्योंकि यहाँ पर हमें ऐड का ही पैसा मिलता है। जितनी ज़्यादा हमारी वीडियो पर ऐड आएगी उतनी ज़्यादा हमारी अर्निंग होगी। और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपनी मर्जी से अपनी वीडियो में ऐड कैसे लगा सकते हो। आपको जहां पर भी ऐड लगाना है वहां पर आप लगा सकते हो। जैसे कि यहां पर मैं चाहूं, यहां पर मैं अपनी मर्जी से ऐड लगा सकता हूं और मैं अपनी वीडियो में चाहे एक ऐड लगाना चाहूँ, चाहे दो ऐड लगाना चाहूँ, चाहे तीन ऐड लगाना चाहूँ, चाहे जितनी ऐड लगाना चाहूँ लगा सकता हूँ। और ये आप लोग भी कर सकते हो। आप जितनी ऐड लगाना चाहो आप लोग लगा पाओगे। और वही आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग अपनी वीडियो में multiple ad kaise लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, वो भी मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यूट्यूब से पैसा कमाने के लिए आपका चैनल मोनेटाइज होना चाहिए और जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो वहाँ पर आप लोग अपनी सारी वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑन कर देते हो। लेकिन जब आप लोग मोनेटाइजेशन ऑन करते हो तो आपकी वीडियो पर ऐड कितनी आएंगी? वही एक या दो ही ऐड आएंगी, आपकी वीडियो के बीच में ऐड नहीं आती है। लेकिन आप लोग अपनी वीडियो में multiple ad लगा सकते हो। आप लोग जहां पर भी चाहो आप अपनी वीडियो में जितनी ऐड चाहो लगा सकते हो, वो भी अपनी मर्जी से, और वीडियो में कहीं पर भी लगा पाओगे। तो आपको लगाना कैसे है उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने वाई टी स्टूडियो को क्रोम ब्राउजर में ओपन करना है। और ओपन करने के बाद में अगर आप लोग साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा कंटेंट का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड भाई यहाँ पर आपको बड़ी ध्यान से देखना है, एक भी पार्ट को मिस नहीं करना है। अगर आप लोग मिस कर दोगे तो आप लोग अपनी वीडियो में multiple ad नहीं लगा पाओगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपकी सारी वीडियो आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको किसी वीडियो के ऊपर यहाँ से आपको क्लिक करना है, आपको किसी वीडियो के टाइटल के ऊपर यहाँ से आपको क्लिक करना है। और जब आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। और अगर आप लोग यहाँ पर साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दिखेगा, एक डॉलर का आइकन दिखेगा। तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपनी वीडियो का मोनेटाइजेशन आपको वाई टी स्टूडियो से पहले आपको ऑन कर देना है। Then उसके बाद में आपको यहाँ पर आना है। एंड यहाँ पर आने के बाद में आपको क्या करना है, आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा।
तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपकी सारी ऐड लगी हुई हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी जो मल्टीपल ऐड होती हैं वो आपकी यहाँ पर नहीं लगी हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज मिड रोल का। तो यहाँ से अगर आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ ये इसके ऊपर क्लिक नहीं होगा, यहाँ पर आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मल्टीपल ऐड आपकी उसी वीडियो में लगेंगी जो वीडियो आठ मिनट के ऊपर होगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो भी आपकी वीडियो आठ मिनट से नीचे हैं उन पर आप लोग मल्टीपल ऐड नहीं लगा सकते हो। तो यहाँ से मैं एक बार बैक आऊँगा एंड मैं फिर से एक बार बैक के ऊपर क्लिक करूँगा। एंड अब आपको क्या करना है, आपको उस वीडियो को देखना है जो आपकी वीडियो आठ मिनट से ऊपर है। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, जैसे कि मेरी ये वाली वीडियो आठ मिनट से ऊपर है एंड ये नौ मिनट की वीडियो है। तो यहाँ से मैं इसके टाइटल के ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर आपको एक डॉलर का आइकन दिखेगा, फिर से आपको डॉलर वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। एंड जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मैनेज मिड रोल का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर ब्लू कलर का हो चुका है। Then अगर आप लोग अब इसके ऊपर यहाँ से क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, यानी कि अब आप लोग अपनी वीडियो में मल्टीपल ऐड लगा सकते हो। तो यहाँ पर जब आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मेरी वीडियो में एक ही ऐड लगी है। भाई अगर मैं नॉर्मली अपनी वीडियो का मोनेटाइजेशन ऑन कर दूंगा तो मेरी वीडियो में एक ही ऐड आएगी। भाई यहाँ पर इतनी कम अर्निंग होगी, लेकिन अगर मैं अपनी वीडियो में मल्टीपल ऐड लगा दूं तो यहाँ पर मेरी अर्निंग बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। एंड यहाँ पर अगर आप नीचे साइड में देखोगे तो यहाँ पर मेरी वीडियो में एक ही ऐड लगी हुई है। यहाँ पर अगर आप इस टाइप का ऑप्शन दिखेगा आपको यहाँ पर, एंड भाई ये एक ऐड लगी हुई है एंड यहाँ पर ऊपर साइड में आपको एक ऐड दिख जाएगी। तो यहाँ पर आपको मल्टीपल ऐड लगाना कैसे है, तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर मैं अपनी वीडियो के एक लास्ट में सबसे पहले एक ऐड लगाना चाहता हूँ। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, आपको ये जो आपका डंडी टाइप का ऑप्शन दिख रहा है इसको वहाँ पर आपको ले जाना है जहाँ पर आप लोग ऐड लगाना चाहते हो। तो यहाँ से मैं इसको सबसे लास्ट में ले जाऊँगा। तो यहाँ से मैंने इसको सबसे लास्ट में कर दिया एंड भाई लास्ट में करने के बाद में यहाँ पर अगर आप ऊपर साइड में देखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड ब्रेक का। तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड या जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मेरी वीडियो में यहाँ पर ऐड लग चुकी है एंड यहाँ पर ऊपर साइड में भी आपको दिख जाएगी कि यहाँ पर दो ऐड हो चुके हैं। तो यहाँ से आप लोग ऐड लगा सकते हो। एंड भाई आपको अपनी वीडियो में वहाँ पर ऐड लगाना है जहाँ पर एक इंटरेस्टिंग पार्ट होता है, और भाई वहाँ पर अगर आप ऐड लगाओगे तो भाई एक बेस्ट सही तरीका होता है। एंड जैसे कि यहाँ पर मैंने एक ऐड लगा दिया और मेरे को अपनी वीडियो में ऐड लगाना है, तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, ये जो डंडी टाइप की है इसको मैं वहीं पर ले जाऊंगा जहां पर मैं ऐड लगाना चाहता हूं। तो यहां पर मैं एक ऐड लगाऊंगा। तो यहां से मैं क्या करूंगा, इसको मैंने यहां पर सेट कर दिया एंड यहां से मैं ऐड ब्रेक के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पर हमारी एक और ऐड लग चुकी है, तो यहाँ से मैं एक और लगाऊंगा एंड इसको मैं यहाँ पर एक लगाऊंगा, तो मैं इसको यहाँ पर सेट करूँगा।
एंड यहाँ से मैं एड ब्रेक के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पर हमारी तीसरी ऐड लग चुकी है। एंड इसी तरीके से आपको अपनी वीडियो में जितनी ऐड लगाना है वो आपको लगा देना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने कुछ इतनी ऐड लगा दिया है। Then इसके बाद में यहाँ पर आपको ऊपर साइड में एक ऑप्शन दिखेगा कन्फर्म का, तो यहाँ से आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड जब आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने फिर से वही वाला इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर साइड में एक ऑप्शन दिखेगा सेव का, तो यहाँ से आपको सेव कर देना है। एंड यहाँ पर जो आपकी वीडियो में मल्टीपल ऐड होंगी वो यहाँ पर लग चुकी हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। फिर से यहाँ से मैं बैक के ऊपर क्लिक कर दूंगा। एंड अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपकी ये जो सारी वीडियो हैं जो भी आठ मिनट के ऊपर होते हैं उनमें आपको ऐड लगा देना है। एंड जो आप लोग ऐड लगाओगे वो आप लोग अपने हिसाब से लगा सकते हो कि यहाँ पर मेरे को अपनी वीडियो में ऐड लगाना है। एंड आप लोग जो भी ऐड लगाओगे उसमें से नाइन्टी परसेंट ऐड आएंगी एंड भाई दस परसेंट ऐड यूट्यूब हटा देता है। तो आप लोग इसी तरीके से अपनी अर्निंग को इंक्रीज कर सकते हो, जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको बता दिया है। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। तो अब मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।